नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों पाकिस्तान के पास में ये आखिरी मौका है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हारने का, क्योंकि इसके बाद जो अगला मौका मिलेगा फिर वो दो साल बाद मिलेगा। और आयरलैंड की टीम बेहतरीन टीम है, ऐसा नहीं है कि वो पाकिस्तान को हरा नहीं सकती। अभी वर्ल्ड कप से जस्ट पहले ही आयरलैंड ने पाकिस्तान को हराया भी था। तो इस मैच के अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो आपके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम में फिट बैठेंगे, किस पर आपको रिस्क लेना है और कौन-कौन से ऐसे खिलाड़ी जो कि बिल्कुल सेफ है। और पाकिस्तान की विदाई ऑफर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, नो लॉस ऑफर है। मतलब आप 20 टीम लगाइए मेगा कॉन्टेस्ट में और 20 के 20 टीम की एंट्री फीस आपको वापस दिलवा देंगे। कैसे होगा उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन अगर आप लोगों ने अभी तक Telegram ज्वाइन नहीं किया है तो वो काम थोड़ा पहले कर लो। Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में दिया है, जाकर क्लिक करो और ज्वाइन कर लो। और साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको यहीं मिलेंगे। क्योंकि मैचेस तो अब शुरू होंगे, मैचेस तो अब शुरू होंगे सुपर एट से, तभी मजा आएगा। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन पर प्रेस कर देना और वीडियो का आगाज लाइक के साथ में करिएगा। मैच एक बार फिर से लाउडर हिल में खेला जाएगा और जहां पर बारिश की एक बार फिर से बहुत बहुत ज़्यादा संभावना है। आज भी पॉसिबल है कि मैच शायद पूरा ना हो पाए और अगर होगा तो वही आपको 10 या 15 ओवर का देखने मिल पाएगा, क्योंकि बारिश की संभावना आज भी ज़्यादा ही है। टोटल जो 15 मैचेस खेले गए हैं इनमें से 11 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। क्योंकि बारिश प्रभावित मैचेस में देखने मिलता है कि यहाँ पर जो नई गेंदें वो थोड़ा मूव करती है, ऐसे में बॉलिंग करने वाली टीम को फायदा मिलता है। तो टॉस जीतकर टीम यहाँ पर पहले गेंदबाजी कर सकती है। इस मैदान पर जो कुछ मैचेस खेले गए हैं उसमें आपको ये देखने मिलेगा कि पावर प्ले के अंदर दो विकेट लगभग लगभग हर मैच में आपको देखने मिले हैं। लगभग लगभग हर मैच में पावर प्ले के अंदर दो विकेट्स हैं फर्स्ट इनिंग के अंदर। सेकंड इनिंग की बात करेंगे तो ऐसा यहाँ पे बिल्कुल लगातार नहीं हुआ है, इसीलिए सेकंड इनिंग में तो फिर भी आप ये कर सकते हो कि टॉप ऑर्डर के प्लेयर को रख लो, लेकिन फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा मुश्किल होगा। इसलिए चाहे दोनों तीनों प्लेयर बहुत अच्छे हों, लेकिन उन तीनों दोनों तीनों प्लेयर को एक साथ में लेकर मत चलिएगा, क्योंकि मुश्किलें ज़्यादा रहेंगी पावर प्ले के अंदर। ज़्यादातर मैचेस में हमने पहली इनिंग में ये देखा है कि मिडिल ऑर्डर ने आकर स्कोर किया है। तो अगर आप टॉप ऑर्डर से कैप्टन वाइस कैप्टन तलाश रहे हो तो वहां पर भी थोड़ा ध्यान रखिएगा कि मिडिल ऑर्डर पे फोकस कर सकते हो। पाकिस्तान का अगर मिडिल ऑर्डर देखें तो वहां पे फ़खर ज़मान, उस्मान खान आते हैं, दोनों ठीक ठाक प्लेयर है, स्कोर कर सकते हैं, इसलिए वहां पे थोड़ा सा टारगेट रखिएगा। और रही बात दूसरी टीम की, तो वहां पे कर्टिस कैंपर और ट्रैक्टर आपको मिलते हैं जो कि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। अब फास्ट बॉलर्स और स्पिनर्स की अगर बात करें तो ज़्यादातर जो विकेट है वो फास्ट बॉलर्स के खाते में आएंगे। विकेट बिल्कुल अच्छा रोल किया हुआ होगा क्योंकि बारिश हुई है, चांसेस यही होंगे कि यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मदद मिलेगी। स्पिनर्स के लिए इतना हो सकता है कि गेंद हल्का सा रुक कर आए, इतना आपको स्पिनर्स के लिए देखने मिल सकता है, बाकी फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मदद रहेगी। ये ग्राउंड की कहानी थी जो मैंने आपको पूरा बताया है, आप इसी को अमल करिएगा और बाकी जो मेरी फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी वो मैं आपको Telegram पे शेयर कर दूंगा। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ज्वाइन करके रखिएगा। अब ज़रा बात करें अगर इन दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस के बारे में, आयरलैंड ने 178 बनाया था, पाकिस्तान 181। यहाँ पे लॉर्कन टकर 73 था, बाबर आजम का 75 था, मार्क अडायर के 3 विकेट थे और रिजवान के 56 और अफरीदी के 3 विकेट थे। यहाँ पर भी अफरीदी ने 3 विकेट निकाले, रिजवान का अच्छा स्कोर था, जमान का स्कोर था और लॉर्कन टकर ने यहाँ पर भी स्कोर करके दिया था। तो एक कॉमन जो फैक्टर निकल कर आया है वो रिजवान, अफरीदी और टकर के तौर पर है। अब बात कर लेते हैं कि कैसे हम पाकिस्तान को नो लॉस ऑफर के थ्रू विदाई दे सकते हैं। करना क्या है, जिन जिन लोगों ने अभी तक My11Circle application download नहीं किया है, सबसे पहले जाके डाउनलोड कर लो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया है, वहीं से आपको जाके सीधे साइन अप करना है। और साइन अप करने के बाद में आप 20 टीम लगा दो मेगा कॉन्टेस्ट में, जिसका फर्स्ट प्राइज है 1 करोड़ रुपए। उस मेगा कॉन्टेस्ट की जो आप 20 टीम लगाओगे सभी की एंट्री फीस आपको वापस मिल जाएगी, 100% का कैशबैक मिल जाएगा। ये ज़बरदस्त ऑफर है, मतलब 20 टीम के साथ में फ्री में खेलने का मौका है। एक बार भी मिल रहा है तो एक बार इस्तेमाल कर लो, मेरा मानना ही है। अगर एक बार भी मौका मिल रहा है तो उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अगली बार से खेलना नहीं खेलना, अच्छा लगे खेलना, जीतो और खेलना, लेकिन अब पहली बार का मौका मत छोड़िएगा। अब यहाँ पे देखिए, अब 1 करोड़ रुपए आपको मिलते हैं हर एक मैच के अंदर। सबसे बढ़िया ऑफर है ये, क्योंकि कई ऐसी एप्लीकेशन है इंडिया के मैचेस में प्राइस बढ़ा देंगे, बाकी मैचेस में प्राइस घटा देंगे, या नहीं है। और 20% का एक्स्ट्रा कैश आपको मिलता है TALENT23 कूपन कोड का इस्तेमाल करने से। अब बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग 11 और रिकॉर्ड्स के बारे में। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आयरलैंड की। पॉल स्टर्लिंग और एंडी बेलब्रिनी, हैरी ट्रैक्टर और लॉर्कन टकर नंबर 3, नंबर 4 और ये नंबर 5 और नंबर 6 खेलेंगे। इन दोनों का बैटिंग डाउन एक्सचेंज होता है और इन दोनों का बैटिंग डाउन मैच के अकॉर्डिंग बदलता है। बाकी नीचे कोई ज़्यादा बदलाव होता नहीं है। पहला ओवर आपको करते हुए नजर आते हैं ज़्यादातर मैचेस में मार्क अडायर, और ये डेथ ओवर में भी आते हैं। तो अगर हम डेथ ओवर की गेंदबाजी तलाशते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन तलाशते हैं बॉलिंग की तरफ से, तो अडायर एक अच्छा नाम है। फिर आपको नाम मिलता है जॉश लिटिल का, जो कि दूसरा, चौथा और सत्रहवां ओवर कर रहे थे। बैरी मैकर्थी छठवां और उन्नीसवां और क्रैग यंग पांचवा और सोलहवां ओवर पिछले मैच में डाले थे। अब सबसे पहले अगर हम वेन्यू रिकॉर्ड की तरफ जाएंगे तो आपको देखने मिलेगा कि पॉल स्टर्लिंग दो मैचेस में इस मैदान पे 36 रन बना पाए हैं। एंडी बेलब्रिनी ने दो में 14 किया है। लॉर्कन टकर दो मैचेस में 141 कर चुके हैं, जिसमें दो बार 50 से ऊपर का स्कोर है, और कर्टिस कैंपर दो में 34 है। मार्क अडायर ने निकाला था एक विकेट और बैरी मैकर्थी के पास में इस मैदान पर पहले 4 विकेट आ चुके हैं। अब पहला नाम है पॉल स्टर्लिंग का। पॉल स्टर्लिंग अभी तक ऐसा कुछ खास किया नहीं है और इस मैच में संभावना भी नहीं है, क्योंकि इस मैच की गेंदबाजी बहुत तगड़ी है। तो अफरीदी, नसीम शाह, रऊफ कोई भी इनको उठा ले जाएगा। और वैसे इनकी दिक्कत है लेफ्ट आर्म मीडियम, तो चांसेस यही मान के चलूंगा कि अफरीदी ही आउट कर दें। तो शाहीन शाह अफरीदी इनके लिए मुश्किलें बढ़ाएंगे। ये खिलाड़ी आपकी टीम में फिट नहीं बैठेगा, ना ही सेफ है ना ही रिस्क के तौर पर रखा जा सकता है। हालांकि अगर आप वैसे देखोगे दो पचास किए हैं, सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास किए, लेकिन फायदेमंद नहीं है। अब है ना दोस्तों नाम एंडी बलब्रिनी का। एंडी बलब्रिनी की अगर हम बात करें तो ये खिलाड़ी थोड़ा स्लो खेल सकता है, मतलब सिंगल दुक्की से स्कोर कर सकता है, लेकिन अगर हम पाकिस्तान के सामने देखेंगे तो वहां पर रिकॉर्ड बढ़िया है। तो ऐसे में ये खिलाड़ी जो है ये आपकी टीम में जगह बना सकता है। मतलब अगर आप ओपन में से किसी एक को रखना चाहते हो तो बेलब्रिनी ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। सेकंड इनिंग में इन्होंने चार पचास किए हैं और कमजोरी इनकी कुछ भी नहीं है, इसलिए बेलब्रिनी आप सेफ ऑप्शन ना सही लेकिन रिस्क के तौर पर ट्राई कर सकते हो। नंबर तीन पे आपको मिलते हैं टकर, जिन्होंने इस टीम के सामने तीन मैच में दो पचास किए हैं। तो अगर आप हेड टू हेड वाले रिकॉर्ड को मेंटेन करके चल रहे हो ना, तो फिर इस खिलाड़ी को आपको टीम में रखना पड़ेगा। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग इनको परेशान करती है। हारिस रऊफ यहाँ पर हैं, नसीम शाह आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जो कि इनके लिए परेशानी बढ़ाएंगे। क्योंकि अगर बैटिंग ऑप्शन में से किसी को रखना है तो टकर को ट्राई कर सकते हो। अब इसके बाद अगला नाम है हैरी टेक्टर का। हैरी टेक्टर ने पाकिस्तान के सामने तीन मैच में 98 और 2023 से 2024 में 25 के बैटिंग एवरेज को मेंटेन किया है, जो कि कोई बहुत कमाल का रिकॉर्ड नहीं है। लेफ्ट आर्म मीडियम इनको परेशान करता है, बैटिंग एवरेज 19 का है। अफरीदी के पास में एक अच्छा मौका है और ये थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं, चूंकि अभी गेंदबाजी पर हम ज़्यादा डिपेंड नहीं कर रहे हैं इनके, ये कंफर्म नहीं है। इसके बाद अगला नाम है कर्टिस कैंपर का। Curtis Campher batting plus bowling दोनों कर लेते हैं, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, बॉलिंग भी अच्छी कर लेते हैं। चूंकि हो ये रहा है कि ये पिछले कुछ समय से अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि आप इनको as a risky pick vice captain तक बना सकते हो, क्योंकि जिस तरह का परफॉर्मेंस ये पहले कर चुके हैं अगर उसको कंटिन्यू करते हो तो मजा आएगा। अभी हाल फिलहाल की स्थिति में फिफ्टी फिफ्टी वाला चांस है और पर कुछ टीमों में वाइस कैप्टन ट्राई कर लीजिएगा। लेग स्पिन इनको थोड़ी ज़्यादा परेशान करती है। शादाब खान आपको मिल जाएंगे जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। फिर अगला नाम है जॉर्ज डॉकरेल का। जॉर्ज डॉकरेल की अगर बात करें तो 2023 से 2024 में बैटिंग एवरेज आपको इनका 22 का मिलता है। गेंदबाजी करते हैं, गेंदबाजी में ऐसा कुछ कमाल रहा नहीं और फास्ट बॉलिंग इनको परेशान करती है। हाल फिलहाल की स्थिति में इनको रखने की आवश्यकता नहीं है। अब ये हम नंबर छः तक आ चुके हैं और सिर्फ तीन प्लेयर ऐसे मिले हैं जिनको हम रख सकते हैं। एक है पहला लॉर्किन टकर, दूसरा कर्टिस कैंपर और तीसरा है हमारे पास में एंडी बलब्रिनी। ये तीन प्लेयर ऐसे हैं जिन पर हम फोकस कर सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों नंबर सात जी डिलाने पे, जिन्होंने पंद्रह इनिंग में दस विकेट निकाले हैं और बैटिंग ऐसी कोई खास रही नहीं है, तो बैटिंग के लिए तो ट्राई नहीं करना है। और अगर हम देखें यहाँ पे तो पंद्रह इनिंग में दस विकेट है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए ग्यारह में नौ है। हाल फिलहाल की स्थिति में मैं यहाँ पाकिस्तान के प्लेयर्स को इनसे ज़्यादा परेशानी मान के नहीं चल रहा हूँ। ऑर्थोडॉक्स और लेग स्पिन इनको बैटिंग करने में दिक्कत देती है, तो ये खिलाड़ी भी ऐसे कंफर्म नहीं है। जीएल में एक आधे एक या दो टीमों में पटक सकते हो। अब आता है नंबर आठ, ये खिलाड़ी जरूरी है। सत्ताईस में पैंतालीस विकेट कंफर्म पिक है।
फिर इसके बाद बैरी मैकर्थी, जिनके पास में 20 में 23 विकेट है। पहली इनिंग में अगर गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ कंडीशन अप्लाई है, जैसे यहाँ पर आप चाहो तो दोनों इनिंग्स में पटक सकते हो, लेकिन इसको सिर्फ पहली इनिंग में पटक सकते हो, वो भी ग्रैंड लीग में। पहली इनिंग में 10 में 15 विकेट है इनके पास में। फिर आता है 10वें नंबर पे नाम जॉश लिटिल का, अभी तक कुछ खास नहीं किया है, लेकिन ये खिलाड़ी बेहतर है, इसको आप दोनों इनिंग्स के लिए पटक सकते हो। और अंतिम नाम है क्रैग यंग का, ये स्पेशली पहली इनिंग में बहुत अच्छा करते हैं, वैसे सेकंड इनिंग में भी ठीक रिकॉर्ड है। तो अगर ये टीम आयरलैंड की पहले गेंदबाजी कर रही है तो इसके दो या दो से ज़्यादा गेंदबाज हमें टीम में रखने हैं। और बाकी मार्क अडायर दोनों इनिंग्स के लिए बहुत अच्छे हैं। बल्लेबाजी में लॉर्कन टकर और एंडी बेलब्रिनी दो मात्र ऐसे प्लेयर हैं जो बैटिंग के लिए फिट बैठ सकते हैं। अब जरा बात कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में। दोस्तों जिन जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ भाई वीडियो कैसा लग रहा है, क्योंकि आप लोगों के लिए पूरी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। अगर कुछ गलत लगता है तो वो भी बताओ, सुधार किया जाएगा। अब बात करते हैं रिजवान, अयूब, बाबर, फखर, उस्मान। ये खिलाड़ी थोड़ा नीचे चला गया, अगर मेरे हिसाब से यही नंबर तीन खेलता तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन था, ऑप्शन होता पाकिस्तान के लिए। और बाबर आजम तो खैर अच्छा प्लेयर ठीक है, लेकिन फिर भी उस्मान खान ज़्यादा बेटर ऑप्शन होता। अब यहाँ से गेंदबाजी किस तरीके से शुरुआत होती है, अफरीदी पहला ओवर लेकर आते हैं, दूसरा ओवर आता है नसीम शाह का, तीसरा अफरीदी, चौथा नसीम शाह, फिर रऊफ का ओवर आता है या फिर मोहम्मद आमिर को फिट किया जाता है। कुछ इस तरह की गेंदबाजी आपको देखने मिलती है। डेथ में रऊफ का ओवर ज़्यादा इस्तेमाल होता है, अभी आमिर के इस्तेमाल भी कुछ ज़्यादा इस्तेमाल किए गए हैं। पाकिस्तान के ये जो करंट में प्लेइंग इलेवन है, उन्होंने इस मैदान के ऊपर अभी कोई मैच नहीं खेला है। फिर अब यहाँ से सीधे चलते हैं और बात करते हैं रिजवान के बारे में। रिजवान जब जब छोटी टीम आएगी सामने स्कोर करेंगे, ये भी बाबर आजम से कम नहीं पड़ते हैं, बराबर ही पड़ेंगे। छोटी टीम के सामने ना रिजवान छोड़ेंगे ना बाबर आजम छोड़ेंगे, तो ये खिलाड़ी को तो रखना पड़ेगा आपको। अब है सैम अयूब की बारी। सैम अयूब पर लोगों की नज़रें हैं कम और खिलाड़ी है टैलेंटेड। इस बंदे में टैलेंट तो है, ये बात आप मान लीजिएगा। तो ये बोर्ड ग्रैंड लीग का रिस्की कैप्टन ट्राई कर सकते हो आप कि हाँ इस पर आप रिस्क ले सकते हैं। और मेरा तो ये मानना है कि अगर हम ग्रैंड लीग में चाहते हैं कि एक बेहतर रैंक आए तो हमें रिस्की प्लेयर पे ज़्यादा फोकस करना है। सैम अयूब वो रिस्की प्लेयर है जिसके पास में मौका पूरा है, परफॉर्मेंस दे सकता है, टैलेंटेड भी है। तो इसको दो से ज़्यादा टीमों में, मतलब तीन या चार टीमों में कैप्टन बनाना, क्योंकि अगर चलेगा तो तीन चार टीमें एक साथ लेके हमें आगे चलना पड़ेगी। तो सैम अयूब रिस्क है, लेकिन कैप्टन बनाना पड़ेगा। ग्रैंड लीग की बात कर रहा हूँ, स्मॉल लीग में तो अगर नहीं भी रखोगे तो क्योंकि आपके ओपोनेंट के पास शायद मिलेगा भी नहीं। फिर है नंबर तीन बाबर आजम। आयरलैंड के सामने तीन में एक सौ बत्तीस चवालीस का एवरेज है, दोनों मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। बाबर आजम और रिजवान तो छोटी टीम के सामने तो खतरनाक होते ही है। फास्ट बॉलिंग इनको परेशान करती है, ऑफ स्पिन इनको परेशान करती है। छः पचास और एक सौ ये कर चुके हैं और मार्क अडायर इनको दिक्कत देंगे। इसके बाद है दोस्तों फ़खर जमान। फ़खर जमान इस आयरलैंड के सामने दो में अंठानवे रन की, जिसमें 78 का हाईएस्ट है और पिछला एक साल बहुत गंदा निकला है। और जिस तरह का विकेट है ना वो इनके हिसाब का है ही नहीं, क्योंकि ये क्रॉस बैटेड खेलते हैं पूरा। आप इनका गेम उठाकर देख लेना, पुराने से पुराना गेम देखना, इनके शॉट्स है ना क्रॉस बैटेड ज़्यादा हैं, आड़े बल्ले से खेलना पसंद करते हैं। और जे जो जिस तरह का विकेट है ना, यहाँ पे ये शॉट बमुश्किल चल पाएंगे, बमुश्किल चल पाएंगे, गेंद खड़ी ही होगी। आप एक बार हिट कर लोगे, दो बार हिट कर लोगे, लेकिन लगातार क्रॉस बैटेड शॉट खेलना इस तरह की विकेट पे संभव नहीं है, तो वो दिक्कत होगी देगी। इसीलिए फ़खर ज़मान मेरे बहुत कंफर्म पिक नहीं है, जीएल में सिर्फ अच्छा खिलाड़ी है, इस वजह से रख लेना। फास्ट बॉलिंग इनको परेशान करेगी, यहाँ पे मार्क अडायर मिल जाएंगे जो कि परेशान करेंगे। इसके बाद है उस्मान खान, ये खिलाड़ी बढ़िया है, इस खिलाड़ी के पास में मौका है कि ये स्कोर करे, अगर नंबर तीन खेलता है तो और फायदा, क्योंकि ये ऑफ स्टंप पे ज़्यादा शॉट्स खेलते हैं और जिस तरह का विकेट है यहाँ पे ऐसा ही क्रिकेट सही रहेगा कि आप सीधे बल्ले से खेलो, आप ऑफ स्टंप खेलो, क्योंकि वहाँ आप ज़्यादा लंबे समय तक गेंद को देख सकते हैं। क्रॉस बैटेड शॉट में दिक्कतें रहती ज़्यादा हैं और डिलाने लेग ब्रेक और डॉकरेल ऑर्थोडॉक्स ये इनको थोड़ा परेशान करेंगे। ऑर्थोडॉक्स ऑलरेडी इनको दो बार आउट कर चुका है, तो वो इनके लिए थोड़ी दिक्कत भी है। इसके बाद शादाब खान है, बैटिंग से ज़्यादा भरोसा करिएगा गेंदबाजी के मुकाबले, क्योंकि टीम उतनी गेंदबाजी करा नहीं रही है। पैंतीस इनिंग में चौंतीस विकेट हैं, जब पहले गेंदबाजी की है तो सोलह है और जब सेकंड की है तो अट्ठारह विकेट हैं। ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी और ऑफ स्पिन इनको परेशान करती है और जॉर्ज डॉकरेल है जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं, इनके लिए मुस्बत मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं। फिर इसके बाद इमाद वसीम है, इमाद वसीम 16 इनिंग 15 विकेट है, ये गेंदबाजी से सामने वाली टीम को ज़्यादा परेशान करेंगे बल्लेबाजी के मुकाबले, तो रखना हो तो गेंदबाजी के लिए रखना, बल्लेबाजी के हिसाब से मत रखिएगा। इसके बाद अगला नाम है अफरीदी। इस टीम में देखो गेंदबाज तो आपको चारों पटकने पड़ेंगे, चाहे अफरीदी हो, रिकॉर्ड कैसा है, रिकॉर्ड तीन में सात विकेट है। रऊफ कैसा, इस टीम के सामने नहीं खेले, सैंतीस में इकसठ विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए बढ़िया रिकॉर्ड, पहले गेंदबाजी करते हुए तगड़ा रिकॉर्ड। फिर आगे बढ़ते हैं मोहम्मद आमिर, इन्होंने इस टीम के सामने तीन में तीन, पहले गेंदबाजी करते हुए ग्यारह में बारह, टूर्नामेंट अच्छा चल रहा है। नसीम शाह इस टीम के सामने दो में दो, सत्ताईस में चौबीस, दोनों इनिंग्स में ठीक रिकॉर्ड। तो चारों गेंदबाज तो पटकने पड़ेंगे, ये तो मान लीजिएगा आप। तो ये चारों गेंदबाज रखना ही रखना है। अब आपको चार प्लेयर यहां से गेंदबाज हो गए, दो गेंदबाज वहां से चले गए, तो छह प्लेयर तो आपके गेंदबाजों में चले गए। अब बचे हुए पांच प्लेयर का सही सिलेक्शन कर लोगे तो टीम इतनी एक नंबर बन जाएगी कि मजा आ जाएगा। अब यहां पे देखें रिजवान, नसीम शाह, अडायर, ये जीएल स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छा ऑप्शन है। जीएल में बाबर, शाहीन और रऊफ को ट्राई कर सकते हो और सैम अयूब के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं। कॉम्बिनेशन क्या कहता है कि रिजवान को वाइस कैप्टन किया है हमने बाबर आजम अयूब के साथ में, यहाँ पे इमाद, अडायर, डिलाने और अफरीदी, इसके बाद मोहम्मद आमिर, नसीम, रऊफ और क्रैग यंग टीम में है। कोई भी बदलाव होगा, कोई भी चेंज होगा, मैं Telegram पे दूंगा, ज्वाइन करके रखो, वीडियो को लाइक कर देना और पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस मिलेगा जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है उससे।
और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलते रहेंगे दोस्तों आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।